अस्सलामुअलैकुम, welcome to my YouTube channel. I hope आप ठीक होंगे और सर्दी से बिल्कुल बचे बचे होंगे। तो आज मैं आपके साथ Our Little Twins का नेक्स्ट पार्ट शेयर करने वाली हूँ। स्टोरी पसंद आए तो like और कमेंट कीजिएगा, नहीं पसंद आए तो हेट कमेंट मत कीजिएगा। चैनल पे नए हो तो चैनल को subscribe कर लेना। और कल हार्टलेस नहीं आई थी क्योंकि बहुत ज़्यादा सर्दी थी और मेरी तो हिम्मत ही नहीं हो रही थी बोलने की। तो चलिए हमारी स्टोरी की तरफ चलते हैं। लैन ज़ैन अपने हस्बैंड को देख के बहुत ज़्यादा खुश हो रहा था और ये सच्ची था कि वो उसे मिस कर रहा था और वो तो जैसे किसी बंदर के बच्चे की तरह उछल कर उसको गले लग गया था। मैंने आपको बहुत ज़्यादा मिस किया, सच में मुझे लगा पता नहीं कितना ही टाइम हो गया आप आ ही नहीं रहे। मुझे बहुत ज़्यादा डर लगता था अकेले और वैसे ही आप उसके गले लगा, अपनी टांगे और बाजू तो जैसे उसके गिर्द लपेटे उसको बताया जा रहा था और वो शान ने भी अब उसे बैखा कर लिया था। हम्म, मैंने भी तुम्हें सच में बहुत ज़्यादा मिस किया। मुझे बहुत ज़्यादा टेंशन हो रही थी तुम्हारे लिए, पता नहीं तुम रात को अकेले कैसे ही रहते होगे। वैसे तो तुम खुद इतने बड़े जिन हो कि कोई तुम्हारे करीब आ नहीं सकता, लेकिन फिर भी पता नहीं क्यों ही मुझे फ़िक्र हो रही थी। चलो अब मैं आ गया हूँ ना। और हाँ, ये तुमने बहुत अच्छा काम किया। कौन सा काम? वो अभी तक वैसे ही उसे लिपटा हुआ था। अरे गन निकालने वाला और कौन सा? मुझे तुमसे इतनी समझदारी की उम्मीद तो नहीं थी। हाँ देख लें, मैंने किया ना, अगर आपकी जगह कोई और होता ना तो अब तक मैं उसे शूट भी कर चुका होता। अच्छा, तुम तो कह रहे थे तुम्हें गन से बहुत ज़्यादा डर लगता है। और शान अभी तक उसको ऐसे ही लिपटा है, किसी छोटे बच्चे की तरह इससे बातें कर रहा था। हाँ डर तो लगता है, लेकिन जब सर पे पड़ती है तो फिर सारा डर कहीं भाग ही जाता है। और आपने बोला था ना कि मैं एक मेजर की वाइफ हूँ तो मुझे भी थोड़ा सा खुद को स्ट्रॉन्ग करना चाहिए, तो बस मैंने वही बात सोची और देखिए मैंने कर लिया। अच्छा किया ना मैंने? हाँ अच्छा किया, लेकिन पागल लड़के आइंदा से कभी बिना देखे किसी पे गोली नहीं चला देना, वरना तो आज तुम मुझे मार ही देते और मैं मार ही जाता तुम्हारे हाथों। वो शियान ने बोला था और लैनजैन ने जैसे एकदम से उसके मुंह पे हाथ रख दिया। कुछ भी बकवास बातें किए जा रहे हैं आप, मैं क्यों आपको मारूंगा और आप क्यों ही मरेंगे, ऐसी बातें नहीं बोला करें। और आपने मुझे क्यों ही उठा रखा है, ज़रा मुझे ये तो बताएं। हम्म, तुम खुद आके मुझसे लिपटे हो। ओह अच्छा, मुझे याद नहीं रहा, मैं तो एक्साइटमेंट में लिपट गया, लेकिन आपने भी कैसे मुझे उठा ही रखा है, आपको शर्म ही नहीं आ रही, उतारे मुझे यहाँ से। और वो शियान ने एकदम उसे छोड़ भी दिया था और वो सीधा नीचे चेयर पे गिरने ही वाला था, लेकिन उसने फिर पकड़ लिया।
अरे आपको उतारने के लिए बोला था, थोड़ा आराम से उतारने को बोला था, ये नहीं बोला था कि एकदम फेंक ही दें। अभी बस में गिर जाता ना, मुझे चोट लग जाती। हाय थैंक गॉड मैं बच गया। हाँ तो तुम्हें मैंने ही बचाया है, और तुम इतने ज़्यादा ही जल्दबाज हो। तुमने तो बोला मुझे उतार दें, ये थोड़ी बोला था आहिस्ता आहिस्ता करके थोड़ा थोड़ा उतारें। तुमने बोला उतार दे तो मैंने उतार दिया। हम्म, अब मेरे से ज़्यादा बहस मत करो। कुछ खाने को है तो ले आओ, नहीं तो फिर सो ही जाते हैं, काफ़ी टाइम हो गया, पता नहीं लाइट कब आएगी। हाँ खाने को वो तो मैंने नूडल्स बना के खा लिए थे, तो अंकल आंटी तो अपने रूम में चले गए हैं। मैं आंटी को बुलाऊँ क्या? नहीं यार काफ़ी टाइम हो गया है, रहने दो। अच्छा आप बैठे, मैं कुछ करता हूँ। उसने मुशान को बिठा दिया था और अब वो मोबाइल की लाइट में किचन में चला गया था। थैंक गॉड दो मिनट बाद लाइट आ गई थी और वो शान जो कि पूरे घर को ही देख रहा था। हाँ ये क्या, उसने तो सारी की सारी सेटिंग ही चेंज कर दी थी, कोई चीज़ भी तो पुराने वाली जगह पे नहीं थी। और लैन जैन जो कि पाँच मिनट बाद आ गया था, वो ज़्यादा कुछ नहीं, बस उसके लिए कॉफ़ी लाया था, साथ में नूडल्स भी बना लिए थे। हाँ कॉफ़ी और नूडल्स कुछ अजीब सा कॉम्बिनेशन था, लेकिन जब भूख लगी हो सब भी अच्छा लगता है। और साथ में बॉयल्ड एग्स भी ले आया था वो। हाँ ब्रेड और थोड़ा सा जैम भी, चलो कुछ तो हो ही जाएगा ना, भूखा रहने से तो अच्छा है ना, अब और क्या ही बनेगा आधी रात को। और मुशान को अब उसे थैंक्स कहना ही पड़ा था। हाँ वो इतना भी बुरा नहीं था, अच्छी नूडल्स थी और कॉफ़ी भी मज़े की थी। वो खा पी के पास सोने के लिए जाने ही लगा था और उसने फिर से उससे पूछ लिया, ये सब किसने किया है? ये चीज़ों को इधर उधर तुमने किया है क्या? हाँ मैंने किया है। तुमने कब किया? तुम तो कॉलेज जाते थे ना। हाँ वो दो रातें आप नहीं थे तो मैं बोर हो रहा था, मुझे नींद ही नहीं आई सही तरह से, और मुझे पता नहीं क्यों टेंशन हो रही थी, तो मैंने टेंशन में सोचा थोड़ा काम ही कर लेता हूँ, तो बस मैंने फिर सेटिंग चेंज कर दी। अच्छी नहीं लग रही क्या? नहीं नहीं बहुत अच्छी लग रही है, वैसे भी लाइफ में थोड़ा चेंज होना चाहिए। अच्छा किया तुमने, चलो अब तुम सो जाओ, काफ़ी टाइम हो गया। थैंक यू डिनर के लिए। लैनजैन जो क्या बर्तन रख के आ ही चुका था और वो शियान जो क्या अब अपनी यूनिफॉर्म चेंज करके फॉर्मल कपड़ों में बेड पे ले चुका था। और अभी उसे पता नहीं क्यों ही अपने भाई की याद आ रही थी। शायद वो कितने टाइम से उससे बात नहीं कर पाया। उसने कॉल मिलाई थी और रात के दो ही बज रहे थे और विंग ने कॉल उठा ही ली। विंग, गगा आप इतनी रात को सब ठीक तो है ना? और लैंसन ठीक है ना? सब ठीक है ना? आपने इतनी रात को कॉल की। हाँ सब ठीक है, हम दोनों ठीक है, मुझे बस तुम्हारी याद आ रही थी। तुम ठीक हो ना? हाँ मैं ठीक हूँ। और वांग जी? जी चुन्नू भी ठीक है, सब ठीक है। तुम अभी तक जाग रहे थे, तुम सोए नहीं? हाँ मैं बस सोने ही वाला था। विंग जो कि अभी तक नहीं सोया था और अभी तक वो बेचारा दुख के मारे थोड़ा थोड़ा रो ही रहा था। वुशियान की कॉल ने तो उसे थोड़ा इमोशनली कर दिया था, लेकिन उसे नॉर्मली बात करनी थी। अब वो अपने भाई को टेंशन तो नहीं दे सकता और उसने हंसते हंसते सबका हाल चाल पूछा था और वुशियान को बताया था कि यहाँ भी सब ठीक हैं। और थोड़ी देर बात करने के बाद कॉल बंद भी हो गई थी। वुशियान को सुकून था कि उसका भाई अपने घर में ठीक ठाक है। हाँ वो भी सुकून से सो सकता है। और फिर लैनजैन भी बेड पे आ ही चुका था और अब वो दोनों अपनी अपनी साइड पे सो चुके थे, बिल्कुल अच्छे बच्चों की तरह, बिना कोई तंग किए एक दूसरे को। और विंग जो कि अब कॉल रख चुका था और वो सोच रहा था, हाँ चाहे उसका भाई कितना ही दूर क्यों नहीं हो, लेकिन वो उसका भाई है, उसका जुड़वा भाई है, जो इतने दूर भी उसके लिए परेशानी को महसूस कर सकता है। यही तो प्यार होता है ना, और यही तो ब्लड लाइन होती है। और मेरा हस्बैंड, उसने अपने पीछे ही मुड़ के वांगजी को देखा था, जो के पास आंखें खोले उसकी तरफ ही देखे जा रहा था। और विंग तो एकदम से गड़बड़ा गया। तुम सोए नहीं चुन्नू? मैं कैसे सो जाता? आप कब से पास उस तरह मुंह किए रोए जा रहे हैं, रोए जा रहे हैं, मुझसे बात भी नहीं कर रहे। मुझे लगा आप शायद बात करना नहीं चाहते, इसलिए मैंने आपको डिस्टर्ब नहीं किया। और अब जब आपके काका की कॉल आई तो आप उनसे भी कैसे सब ठीक ठीक ही बोल रहे थे, लेकिन मैंने देखा आप कैसे अपने आंसू छुपा रहे थे। क्या हुआ? क्या मेरे से कोई गलती हो गई? वांग जी जो कि आप फ़िक्रमंदी से पूछ रहा था और विंग को उसकी फ़िक्रमंदी देख के फिर से रोना आ गया और वो आप अपना रोना कंट्रोल नहीं कर सकता था। उसके आंसू जो कि आप बह ही जा रहे थे। अरे क्या हो गया, क्यों रो रहे हो आप? वांग जी एकदम परेशान ही हो गया था। तुम मुझसे प्यार नहीं करते, तुम मुझे बार बार मुझे बुढ़ा कहते रहते हो, पता नहीं क्या ही कहते रहते हो। तुम्हें पता था ना मैं तुमसे बड़ा हूँ, तो फिर तुमने मुझसे शादी क्यों की? और अगर कर लिया तो आपने भाव मुझे बार बार ऐसे उम्र के ताने मत दिया करो। और फिर मुझे दुख होता है, मुझे रोना आ जाता है, मैं क्या करूँ? मैं तुम्हारे जितना प्रेम नहीं हूँ ना, मैं तुम्हारी तरह ढीठ हूँ जो मैं सब कुछ सुनता रहूँ, सहता रहूँ। नानू जो है वो भी बस मुझे पता नहीं क्या कुछ बोलते रहे, बोलते रहे कि मैं तुम्हें स्पेस नहीं देता। अरे और कितनी स्पेस दूँ मैं, तुम अपने दोस्तों के साथ चले गए और तुमने मुझे बताया भी नहीं। और फिर बाद में भी तुम कैसे मुझसे बात कर रहे थे, तुमने चाय भी नहीं पी, तुम्हें सर्दी हो गई थी, मैंने सिर्फ तुम्हारी फ़िक्र की ना, मैं तुमसे प्यार करता हूँ, मुझे तुम्हारी फ़िक्र होती है और तुम्हें बिल्कुल एहसास नहीं है मेरा। विंग जो कि आप किसी तोते की तरह टाटर बोले जा रहा था और वांग जी उठ के बैठ ही गया।
ओ मेरे प्यारे क्यूटी, आप भी ना पता नहीं क्या क्या ही सोचते रहते हो। मेरी जानू I am sorry, मैं आपको पुट्ठा नहीं बोलूँगा। देखो एक बात बताओ, आप मुझे कॉलेज में क्या कहते हो? चुन्नू कहते हो ना, कभी वांग जी कहते हो, तो मैंने क्या बुरा मनाया? मैंने क्या आपको बोला कि मैं आपका हस्बैंड हूँ, मुझे थोड़ी रिस्पेक्ट दे दो, मुझे कम से कम आप ही बोल दो। बोला क्या मैंने? नहीं बोला तुमने। हाँ तो फिर आपको क्यों मिर्चें लगती हैं अपनी बार? हम्म, और अगर बुढ़े को बुढ़ा नहीं बोलेंगे तो और क्या बोलेंगे? मैं तुम्हारा मुंह तोड़ दूंगा, दफ़ा हो जाओ यहाँ से चुन्नू कहीं के। हाँ देखा अपनी दफ़ा बुरा लगा ना, मुझे भी बुरा लगता है जब कोई और मुझे चुन्नू कहता है, लेकिन आपके मुंह से बिल्कुल बुरा नहीं लगता। मुझे पता है आप प्यार से कहते हो, आप मुझसे प्यार करते हो, है ना? और मैं भी बस आपको सताने के लिए, आपसे थोड़ा मजाक करने के लिए सब कहता हूँ। अगर आपको नहीं अच्छा लगता तो मैं नहीं बोलूँगा। हाँ ठीक है, मुझे नहीं अच्छा लगता, मत बोला करें आप। ये क्या बोल रहे हैं आप? आप मुझे आप क्यों बोल रहे हैं? हाँ बस ठीक है ना, अभी आपने कहा ना कि मैं आपको आप नहीं बोलता, तो मैं अब आपको आप ही बोलूँगा, चाहे वो कॉलेज हो या फिर घर हो, क्योंकि आप हस्बैंड जो हैं। विंग ने आप दांत पीस पीस के ही बोला था। अरे क्यूटी ऐसा नहीं है, नहीं ऐसा ही है चुन्नू, अब मैं आपको आप ही बोलूँगा। हाँ तो फिर चुन्नू भी मत बोले। ओके ठीक है चुन्नू, अब मैं आपको चुन्नू नहीं बोलूँगा, मैं बस आपको आप बोलूँगा। अब ठीक है, आप भी मुझे बूढ़ा मत बोलिएगा। अरे मेरी क्यूटी, फिर मैं क्या बोलूँ? अगर हम दोनों एक दूसरे को आप जनाब करके बुलाते रहेंगे तो फिर क्या ही चलेगा हमारा रिश्ता। हाँ तो फिर मैं क्या करूँ, मुझे बताओ तुम। मैं तुम्हें प्यार से बोलता हूँ चुन्नू, तो मैंने भी प्यार से बस मजाक किया था, आप ऐवें सीरियस हो गए। अच्छा ठीक है, नहीं होता सीरियस। अब आप बताएं कहाँ गए थे आप? प्लीज़ आप मुझे आप मत कहें। नहीं मैं बोलूँगा, मुझे अच्छा लगता है। आप विंग को भी अच्छा ही लग रहा था वांग जी को ऐसे आप बाप बोल के टीज़ करना। अच्छा ठीक है बोल रही, वैसे भी मैं बहुत ढीठ हूँ, मुझे किसी चीज़ का असर नहीं होता। तो मैं आपको बता दूँ कि आपका ये आप कहीं और नहीं बल्कि अपने फ्रेंड्स के साथ गया था, और मैंने बताया था ना। और हाँ हमारा थोड़ा सा कुछ प्लान चल रहा है। कौन सा प्लान, मुझे भी बताएं। क्यों बताऊं आपको, वो हमारा सीक्रेट है और अभी आपको बिल्कुल नहीं बता सकता। चलें आप सो जाएं, कितना टाइम आपने वेस्ट कर दिया, और इतने सारे आंसू भी। हम्म, मेरी वाइफ को बिल्कुल रोना नहीं चाहिए, समझ गए आप? जी ठीक है, जैसा आप बोलें। विंग ने बोला था। वांग जी को भी आप उसका आप आप एकदम से अच्छा ही लगने लगा। अच्छा ठीक है, अब आप बोल ही रहे हैं तो फिर आप अपने आप की बात माने। ये क्या आप आप लगा रखे हैं तुमने? हाँ तो आपने शुरू किया ना मेरे प्यारे क्यूटी, तो अब आपके आप यानी कि आपके मिस्टर चाहते हैं कि आप थोड़ा सा रोमांटिक हो जाएं उनके साथ।
मैं नहीं हो रहा। तो कौन होएगा फिर? हम्म मेरे दोस्त तो हो नहीं सकते ना। और मैं इतनी देर जागा हूँ, मुझे थोड़ा सा फल भी तो मिलना चाहिए। हाँ फल फ्रिज में होते हैं, यहाँ पे कोई फल नहीं है। नो, मेरे पास है, मेरे सारे फ्रूट्स की बास्केट मेरे पास है और वो आप है और मैं बिल्कुल अब आपको छोड़ने वाला नहीं हूँ। वांग जी एकदम से नोटी हो गया था और उसने विंग को जैसे आप बेड पे लिटा ही लिया था। यहाँ पे कोई फ्रूट्स नहीं है। अरे हैं, चुप कर जाएं आप, मुझे पता है मैं खुद ही ले लूँगा अपने सारे फ्रूट्स। और अब आपने बोलना नहीं है, नहीं तो फिर मैं सच में थोड़ा बुरा वाला हस्बैंड ही बन जाऊँगा। मुझे मजबूर मत कीजिएगा, समझ गए आप? उसने विंग को प्यार से डांटा था और विंग जो क्या मान गया था वो चुप ही हो गया था। और वांगजी जो क्या अपने इस प्यारे से लेकिन थोड़े से ओवर इमोशनल हस्बैंड को देख ही रहा था, जो कितना ज़्यादा क्यूट था और कितनी जल्दी उसको रोने भी आ जाते थे। हाँ ऐसा ही था ना, वो बड़ा होके भी छोटों वाली हरकतें करता था, इमोशनल कहीं का, बल्कि इमोशनल फूल ही कहना चाहिए। वांगजी बस दिल ही दिल में सोच के बस स्माइल ही कर रहा था। अब आप स्माइल ही करते रहेंगे क्या? विंग ने उसकी तरफ देख के बोला था। नहीं, अब आपके ही आप कुछ और भी करेंगे। उसने बस विंग को एक विंक की थी और अब वो जैसे विंग के साथ बिजी हो चुका था अपने रोमांस में। हाँ ये रही मेरी चेरीज, वो विंग के होंठों पे किस खा रहा था और ये रहे मेरे एप्पल्स, ये भी मैं खाऊंगा। और उसने छोटी सी बाइट ही खा ली थी विंग के चीक्स पे। और विंग जो क्या उसे कुछ कहना नहीं चाहता था, लेकिन वांग जी ने फिर से उसके मुंह पे हाथ रख दिया। बस करें, मेरी चेरीज गिर जाएंगी। और ये रहे मेरे आलमंड्स। उसने अब विंग की आईज पे भी किस खा दिया था। हाँ ये क्या है, क्या मैं पूरा का पूरा फ्रूट बास्केट हूँ? हाँ तो और क्या, सारे फ्रूट्स यहाँ पे ही हैं, फ्रेश वाले भी ड्राई वाले भी, सब यहाँ पे हैं, एकदम इकट्ठे मेरे लिए। वो बस आप एक दूसरे से प्यार खा रहे थे और विंग को पूछना फिर याद ही नहीं रहा क्या है वांग जी कौन सी सीक्रेट प्लानिंग कर रहा है। उसे क्या ही पता था कि वांग जी ने क्या ही सोचा है उसके लिए। वो श्यान अब सुबह सुबह आज फ्री ही था क्योंकि आज उसे छुट्टी मिली थी। हाँ इतना रफ टफ काम करने के बाद उसे एक छुट्टी मिल ही गई थी और वो आज बस रिलैक्स करना चाहता था। और लैनसैन वो भी आज घर पे ही था, उसकी भी छुट्टी ही थी क्योंकि मोस्टली टीचर्स तो आजकल छुट्टियां ही कर रहे थे, इसलिए उसने भी छुट्टी करने का फ़ैसला कर लिया। और जब हस्बैंड घर पे आए तो वाइफ कॉलेज क्यों ही जाए, वो बस आज सारा दिन सोने ही वाले थे। और लैनजैन जो कि अभी दस बजे तक बस कंबल में लिपटा हुआ पड़ा ही हुआ था, वो शान ने एकदम से ब्लैंकेट ऊपर किया। ये क्या तुमने नहुसत फैला रखी है, टाइम देखो क्या हो गया, उठ जाओ, ब्रेकफास्ट नहीं करना, आंटी दो बार पूछ चुकी हैं।
नहीं मुझे भूख नहीं है, मुझे सोने देना। हाँ सोने दूंगा, उठ जाओ, थोड़ा काम कर लो। कौन सा काम करूँ मैं, मैं क्या नौकरानी हूँ यहाँ पे? हाँ काम कर लो मतलब थोड़ा पढ़ लो, एक तो तुम्हें समझ नहीं आती, एग्जाम्स में क्या ही लिखोगे तुम। हम्म बोलो। और मैंने सुना है तुम अपने कॉलेज में टॉप करते थे, लेकिन तुम तो बिल्कुल भी नहीं पढ़ते हैं। कब टॉप किया तुमने? ज़रूर चीटिंग करते होगे। अरे वाह, मैं कोई चीटिंग नहीं करता था, मैं बहुत ज़्यादा इंटेलिजेंट हूँ और आपको क्या ही पता हो, मैं थोड़ा सा भी पढ़ लूँ ना तो मैं बहुत अच्छे मार्क्स ले आता हूँ। और मुझ पे शक करना बंद करें, और ऐसा कोई नहीं है जो मुझे चीटिंग करवाता। हाँ हो सकता है मेरा भाई चीटिंग करता हो, क्योंकि आपका भाई जो अब उसका हस्बैंड है। ए खबरदार, मेरे भाई के ऊपर इल्ज़ाम लगाने की कोई ज़रूरत नहीं है। देखा अपनी दफ़ा आपको कितना बुरा लग गया, ऐसे ही मुझे बुरा लगता है। तो किसी के ऊपर पत्थर मारने से पहले ये सोचा करें कि अगले बंदे के हाथ खाली नहीं होते। हाँ तुम और तुम्हारे मुहावरे। ठीक है मत खाओ, पड़े रहो, मरे रहो, जा रहा हूँ मैं। कहाँ जा रहे हैं आप? जहाँ मर्जी जाऊँ, तुम्हें क्या है? वो आप बस मुंह फुला के बाहर ही जा रहा था। हाँ आज ज़रा धूप निकली हुई थी और अब वो लॉन में बैठेगा चेयर लेके। नींद तो उसे आ नहीं थी रही, सोचा चलो थोड़ी देर धूप में बैठेंगे, इंजॉय करेंगे। और वो अब बाहर बैठ चुका था और लैन जैन अब उठ ही चुका था। हाँ नींद तो सारी उस काले खरगोश ने उड़ा ही दी थी ना, क्या ही कर सकते हैं। और अब वो टेबल पे बैठ के बस ब्रेकफास्ट का वेट कर रहा था और आंटी जो कि ले ही आई थी, मिसेस जोंग जो कि आप लैन जैन की तरफ देख रही थी। ये तुमने क्या हाल बना रखा है अपना? वो बिल्कुल ऐसे ही बोल रही थी जैसे वो उसकी माँ या सास ही हूँ। क्या हो गया आंटी, ये कैसा हुलिया बना रखा है? तुम्हारा हस्बैंड घर पे है, तुम्हें खुद को थोड़ा तैयार श्यार करके रखना चाहिए। कम ऑन आंटी प्लीज़ ऐसा मत बोले, मैं ऐसा कुछ नहीं कर सकता। और ना मेरे हस्बैंड को ना मुझे कोई शौक है ऐसे लीपा पोतियाँ करने का। हाँ पहले करता था, लेकिन आप तो जानती हैं ना कॉलेज में कुछ भी अलाउड नहीं है। हाँ तो आज तुम कॉलेज नहीं जा रहे, और वैसे भी तुम्हें तो आज ज़रूर रेडी होना चाहिए और अपने हस्बैंड को थोड़ा सा सरप्राइज़ देना चाहिए। कैसा सरप्राइज़? क्या है आज, कौन सा उसका बर्थडे है? पागल लड़के हो तुम, तुम्हें बिल्कुल नहीं पता। नहीं मुझे नहीं पता क्या है आज, क्रिसमस है क्या? नहीं वो भी नहीं है, उसमें अभी कुछ दिन है। हाँ तो फिर क्या है? तुम्हारे हस्बैंड का बर्थडे आज है। सच में? हाँ तो मैं क्या करूँ? कम ऑन, तुम कैसी वाइफ हो, तुम इतना सा भी नहीं कर सकते। देखो वो तुम्हारा हस्बैंड है, तुम्हारा कितना ख्याल करता है, तुम्हें बिल्कुल फूलों की तरह रखा हुआ है। हाँ फूलों की तरह रखा हुआ है। कौन से फूल बर्तन धोते हैं, कौन से फूल रात के डेढ़ डेढ़ बजे उठ के नूडल्स बनाते हैं, कॉफ़ी बनाते हैं, और कौन से फूल हैं जो कि घर को रोज़ रोज़ सेट करते हैं। फूल कैसे होते हैं? अरे पागल, तुम भी ना बहुत ज़्यादा ही पागल हो।
वो सच में तुम्हारा बहुत ज़्यादा ख्याल रखता है, वो तुमसे प्यार करता है। आंटी प्लीज़, वो कोई मुझसे प्यार नहीं करते, हमारी शादी एक अरेंज मैरिज है। और हाँ मैं मानता हूँ वो मेरा ख्याल करते हैं, मुझे सारी फैसिलिटीज़ देते हैं और इसके लिए मैं उनका ग्रेटफुल हूँ, लेकिन ये प्यार व्यार तो बिल्कुल नहीं है और ना ही हमारे बीच में हो सकता है। अच्छा नहीं हो सकता तो क्या तुम लोग अपनी शादी को आगे नहीं बढ़ाओगे? क्या तुम इसी तरह एक जगह पर ही रहोगे? आंटी प्लीज़ कुछ नहीं बोले ना, मैं जा रहा हूँ, मुझे सोना है, मैं बहुत थका हुआ हूँ। ठीक है जैसे तुम्हारी मर्ज़ी, वैसे भी मैं तो सर्वेंट हूँ ना, मैं तुम्हें फोर्स तो नहीं कर सकती। आंटी जो कि सैड ही हो गई थी और आप लैनसैन को बुरा ही लग रहा था। आंटी प्लीज़ आप इसको खुद पे मत लें, हमारी एक लाइफ है और हम उससे ऐसे ही जीते हैं। मैं उनसे प्यार नहीं करता तो मैं उनके लिए क्यों ही ऐसे करूँगा कुछ, और मैं उनको क्यों ही किसी गलत फहमी में डालूँ। आई होप आप समझेंगी। थैंक यू ब्रेकफास्ट के लिए, और मैं बर्तन धो लूँगा, आप भी आराम करें अंकल की तरह। हाँ तुम्हारे अंकल, उनकी तबीयत सही नहीं है, आप चाहें ना अपने क्वार्टर में चली जाएं, उनका ख्याल रखें, मैं कर लूँगा बाकी सब। और प्लीज़ आप नाराज़ नहीं होइएगा, मैंने आपको कुछ भी नहीं बोला। आप मुझे अपना बेटा समझती हैं ना, तो बस बेटा समझ के माफ़ कर दीजिएगा। लैनजैन ने बोला था। आंटी बस आप उसकी तरफ स्माइल करके जा ही रही थी। हाँ ये लड़का जो कि थोड़ा रूड लगता था, लेकिन ये तो बहुत ही अच्छा था। वो अब अपने हस्बैंड के पास जा रही थी और लैनजैन जो कि अब सोने का काम छोड़ के अब घर के काम ही करने वाला था। हाँ बीवी जो हूँ करना तो पड़ेगा, उसने सोचा था। और फिर काम करते करते तो उसे जैसे गर्मी लगना शुरू हो गई थी। हाँ कुछ ज़्यादा ही गर्म हो गया हूँ मैं। उसने जैसे अपने सारे फालतू कपड़े तो निकाल ही दिए थे, आप सिर्फ एक शॉर्ट और उसके ऊपर एक छोटी सी अंडर शर्ट ही थी जो कि उसने पहन रखी थी, बिल्कुल किसी काम करने वाले लड़के की तरह। वो यान जो कि बाहर ही बैठा हुआ था। हाँ ये सोता ही रहेगा, मैं ही उठ के चला जाता हूँ, मुझे तो भूख भी लग रही है। दिन का एक बज चुका था और अब वो अंदर आया और एकदम से तो जैसे लैनसैन को देख के वो वहीं का वहीं खड़ा रह गया था, जो कि अजीब से हुलिये में था और कैसे काम पे काम किए जा रहा था। हाँ उसकी वाइट लेग्स जो कि शॉर्ट्स में कुछ ज़्यादा ही रिवील हो रही थी और ऊपर उसने क्या ही पहना हुआ था। वो शान ने एकदम से आंखें झुका ली। ये क्या बेहूदगी फैला रहे हो तुम, इतनी सर्दी में कैसे कपड़े पहन रखे हैं तुमने, और तुम्हें काम करने को किसने बोला? किसी ने नहीं बोला, मैं खुद कर रहा हूँ और मुझे गर्मी लग रही है काम कर कर के, तो मैंने बस ऐसे ही ये हाँ तो क्या तुम घर में ऐसे फिरोगे? अगर कोई ऊपर से आ जाए तो क्या ही सोचेगा तुम्हारे बारे में? देखो ज़रा खुद को। लैन जैन ने खुद को एकदम से शीशे में देखा था और वो तो जैसे रेडी पड़ गया। हाँ शॉर्ट्स जो कि कुछ ज़्यादा ही शॉर्ट था और ऊपर वाली शर्ट भी तो छुपाने के अलावा ज़्यादातर काम दिखाने के कर रही थी। मैं अभी आता हूँ, मैं अभी आता हूँ। वो एकदम से अंदर भाग गया था और अब वो जाके जल्दी से ड्रेस ही चेंज करने लगा था और तभी विंग की कॉल आ गई थी। उसने कॉल उठा ली। जी काका, कैसे हो आप? ठीक हो? और वह बातें करने में बिज़ी हो गया था। शर्ट जो कि उसने पहन ली थी लेकिन बटन अभी तक बंद ही नहीं किए थे। और अब विंग उसे बता रहा था कि वांग जी उससे बात करने के लिए बहुत ज़्यादा बेसब्रा हो रहा है, तो प्लीज़ उससे बात कर ले। वांग जी जो कि आप जल्दी से फ़ोन के करीब आ गया था और उसने विंग से मोबाइल छीन ही लिया। इधर लाएँ क्यूटी, जाए ना ज़रा मेरे लिए चाय बना के लाएँ जैसे शाम को बनाई थी, प्लीज़ जाएँ। हाँ जा रहा हूँ, आप बात करें, उसने बोला था और वो चला गया था। वो जानता था कि वो उससे कुछ छुपा रहा है लेकिन नहीं बताएगा तो वो भी नहीं पूछेगा। वो चाय बनाने चला गया था और वांग जी ने जल्दी से अपने भाई से बात की। हाय काका, कैसे हो आप? हाँ ठीक हूँ चुन्नू, तुम सुनाओ। मैं ठीक हूँ, आप बताएं आपने कोई तैयारी की है क्या? किस चीज़ की तैयारी करूँगा मैं? अरे आपके हस्बैंड का बर्थडे है, आपको याद नहीं है क्या? मुझे पता है, तो मैं क्या करूँ? बहुत ही कोई बहुत ही कोई सड़े हुए हो आप काका, ऐसे थोड़ी करते हैं। देखें यहाँ पे भी मैं अपने क्यूटी का बर्थडे मनाने वाला हूँ और मैंने उनको सरप्राइज़ पार्टी देने का सोचा है। आप उनको बताइएगा नहीं और प्लीज़ आप जो है ना आप भी कुछ कर लें, ऐसे थोड़ी होता है। वो कितना ख्याल करते हैं, आप उनको थैंकफुल होने के लिए बोल दो, कुछ कर दो, हैप्पी बर्थडे बोल दो, ऐसे मत करना। मैं कुछ नहीं करने वाला। और तुम क्या है मुझे किस चीज़ की खुशियाँ मनाने को बोल रहे हो चुन्नू, हैं तुम्हें याद नहीं है? और तुम तुम देख रहे हो हमारे साथ कितना बड़ा धोखा हो गया है। कौन सा धोखा हुआ आपके साथ है? वांग जी के एकदम कान खड़े हो गए। हाँ ये धोखा नहीं है तो क्या है? इनकी फैमिली ने क्या ही बोला था कि ये दोनों अट्ठाईस के हैं, लेकिन देखो हमें मिले हुए अभी कितना टाइम हुआ है, डेढ़ महीना हुआ है और ये एकदम अट्ठाईस से उनतीस के हो गए, यानी कि हमसे दस नहीं बल्कि ग्यारह साल बड़े हैं। तुम क्या खुशियाँ मना रहे हो? तुम्हारी वाइफ तुमसे पूरे ग्यारह साल बड़ी है, इस बात की खुशी मना रहे हो, इस चीज़ को सेलिब्रेट कर रहे हो तुम। तुम्हारे जैसा बेवकूफ़ इंसान मैंने आज तक नहीं देखा। मेरे साथ तो इतना बड़ा धोखा हो गया है, दस साल मैं कैसे हज़म करता और अब ग्यारह साल हज़म करूँगा, मैं क्या ही करूँगा। मेरा हस्बैंड जो कि वक्त के साथ साथ और ही बुढ़ा होता जा रहा है। अरे चलो इतनी उम्र नहीं है उसकी, लेकिन देखो शक्ल से तो कुछ ज़्यादा ही बड़ा लगता है। उनतीस का छोड़ो, वो तो पूरे उनचास का ही लगता है। मैं क्या करूँ, मैं उसकी बर्थडे मनाऊँ? बिल्कुल नहीं मनाऊंगा मैं, जाओ यहाँ से, मुझसे बात ही नहीं करो तुम। उसने एकदम बस कॉल रख ही दी थी और पीछे से उससे किसी ने ज़ोर से पकड़ लिया था। लैन जो कि वहीं का वहीं खड़ा रह गया। कौन है? कौन है? मुझे छोड़ो छोड़ो मुझे। उसने जल्दी से पीछे मुड़ना चाहा था, लेकिन मुशियान ने तो उसको पकड़ ही रखा था। हे तुम वाइट स्नेक, तुमने काम शुरू कर दिए अपने? कौन से काम किए मैंने? मैंने बस घर के काम किए। घर के काम नहीं किए, तुमने अपने काम शुरू कर दिए डसने वाले। और मैं सारी बातें सुन रहा था। क्या बोल रहे तुम? हैं? क्या बोला तुमने? कि मैं उनतीस का नहीं उनचास का लगता हूँ, मैं बुढ़ा हूँ। बोलो, मैं बुढ़ा हूँ, मैं बहुत बुरा हूँ। और चलो, मुझे तुमने बोलना था, बोल दिया। तुम्हारी हिम्मत भी कैसे हुई अपने भाई को मेरे भाई के खिलाफ करने की? मैं तुम्हें बहुत सख्त सजा दूँगा। मैंने तुम्हें बोला था अपनी ज़ुबान को ज़रा कंट्रोल करो। जो तुम्हारे मुँह में आता बोलते जाते हो, बोलते जाते हो। आ, आपने सुन लिया? हाँ मैंने सब सुन लिया, बहरा थोड़ी हूँ मैं। हाँ तो क्यों सुना? क्या मतलब? हाँ कितनी बुरी बात है, आपको शर्म आनी चाहिए। आप एक फ़ौजी हो कि कैसे बुरे बुरे काम करते हो, ये बहुत ज़्यादा बुरी बात है। किसी की बातें छुप छुप के सुनना इतना बड़ा गुनाह होता है, आपको अल्लाह कभी माफ़ नहीं करेगा। अरे वाह, और तुम जो दूसरों की पीठ पीछे बुराइयाँ करो, तुम जो लोगों को भड़काओ एक दूसरे के खिलाफ, उनके घरों में आग लगाओ, तुम्हें बड़ी माफ़ी मिल जाएगी। आ, मैंने तो बस जो सच है वही बोला। हाँ तो मैंने भी सच ही बोला, मैं तुम्हारी कुछ छुप के बातें नहीं सुन रहा था, मैं बस वैसे ही आ गया और फिर मैंने सब सुन लिया। हाँ तो ठीक है, सुन लिया तो मैं क्या करूँ, मुझे कोई डर नहीं लग रहा। तुम बताओ मुझे, तुम्हारी हिम्मत कैसी हुई मुझे ऐसे बुढ़ा बोलने की? क्या मैं इतना ही बुढ़ा लगता हूँ तुम्हें? हाँ लगते हैं, हो भी। जानते हो कॉलेज में सब क्या कहते हैं आपको? सब मेरा बाप ही समझते हैं और मैं तो उसको समझा समझा के थक गया। क्या आप मेरे बाप नहीं हो बल्कि अनफॉर्चुनेटली मेरे हस्बैंड हो। उसने दांत पीस के बोला था। wangxian जो कि ऐसे ही आप उसे पीछे से पकड़ के खड़ा हुआ था। और फिर लैन सैन ने एकदम से नीचे देखा और आप उसने ज़ोर से चीख ही मारी थी। हाँ अब क्या है, अब बात गुजर की तो तुम्हें अब चीखें मारने का ख्याल आ रहा है। ये आपने कहाँ पे हाथ रखा है? हाथ हटाए यहाँ से, छोड़ो मुझे यहाँ से। उसने देखा था उसकी शर्ट जो कि खुली हुई थी और wangxian के हाथ तो सीधा कहाँ पे थे? हाँ हाँ वहाँ पे थे। हाथ हटाए यहाँ से, हटाओ यहाँ से हाथ। उसने जल्दी से हाथ उसके हटा दिए थे और अब wangxian ने भी देखा था। मैंने कुछ भी नहीं किया, तुम बस ऐसे ही बोल रहे थे, मुझे गुस्सा आ गया और मैंने कुछ भी तुम्हें टच नहीं किया। हाँ मैं देख रहा हूँ आप दिन ब दिन बहुत ज़्यादा क्रीपी होते जा रहे हैं और बहुत ज़्यादा ही बुरे होते जा रहे हैं। आप जो पहले शरीफ थे आप एकदम जैसे। क्या बोला तुमने? क्या बनता जा रहा हूँ मैं? कुछ भी, मुझे नहीं पता। देखो, मुझे कुछ नहीं देखना। मैंने कहा मेरी तरफ देखो। उसने लैन सैन का फेस पकड़ के अब सीधा अपनी तरफ ही काट लिया था और अब वो उसे सीधा आंखों में देखने पे मजबूर ही कर रहा था। लेकिन लैन ज़ैन ज़्यादा देर तक उसकी डीप डार्क ब्राउन आंखों में नहीं देख सकता था। उसने आंखें नीचे ही कर ली। देख क्यों नहीं रहे? देखो ना।
I am sorry. नहीं सॉरी क्यों, देखो अब मेरी तरफ। और उसने जैसे लैनजैन को एकदम से उठा ही लिया था और उसे लेके बेड पे ही आ गया। और अब लैनजैन जो कि डर गया था। आप क्या करने वाले हो? मैं तुम्हें पास कुछ दिखाना चाहता हूँ। नहीं मुझे कुछ नहीं देखना, I am sorry, मैं आपको कुछ भी नहीं बोलूँगा। मैं चुन्नू को भी कुछ नहीं बोलूँगा, मैं किसी को कुछ नहीं बोलूँगा, I am sorry. वो तो एकदम से आप डर से कांप ही रहा था। वो शान जो कि कुछ हद से ज़्यादा ही सीरियस लग रहा था और फिर तो उसके करीब आता आता जैसे अपनी शर्ट खोल ही चुका था। और लैनजैन बस अब आंखें झुका के रह गया। क्यों नज़रें झुका रहे हो, देखो ना मेरी तरफ, हस्बैंड हूँ ना तुम्हारा मैं, मुझे नहीं देखना, प्लीज़ मुझे माफ़ कर दें। उसको आप साथ में रोने ही आ रहा था, पता नहीं आज वो शान उससे मारे क्या ही कर डालेगा। और वो शान ने आगे बढ़ के एकदम जैसे उसका हाथ ही पकड़ लिया था और उसे अपनी चेस्ट पे रख दिया। ये देखो, मुझे नहीं देखना, फील कर सकते हो ना, ये मेरी बॉडी तुम्हें किसी बूढ़े की नज़र आती है, और जानते हो इसी से टकरा के तो तुम्हारा सर भी फूट गया था ना। वो उससे अपनी पहली मुलाकात याद दिला रहा था। हाँ मैंने कुछ नहीं बोला, उसने ऐसे सर झुका के बोला था। अच्छा, और अब वो उसका हाथ नीचे ही लेके जा रहा था। और ये मेरे सिक्स पैक्स, ये भी मैंने ऐवें ही नहीं बना लिए, मैंने बहुत ज़्यादा मेहनत की है। हाँ मैं मानता हूँ मैं तुम्हारी तरह ज़्यादा गोरा नहीं हूँ, लेकिन इसका मतलब ये तो नहीं है कि तुम मुझे बात बात पे जज करोगे। हम्म, कहाँ से बूढ़ा हूँ मैं, और भी कुछ दिखाऊँ? नो मुझे नहीं देखना, I am sorry, please मुझे माफ़ कर दें। वो आप सही में माफ़ी मांग रहा था, लेकिन वो शियान जो क्या वो उसके टच को फील करते करते उसका हाथ थोड़ा और ही नीचे ले गया और लैनजैन के हाथ ने किसी सच चीज़ को ही टच कर लिया था और उसने एकदम जैसे चीख मार के अपना हाथ छुड़ा के पीछे कर लिया और वो तो आप पिलो के नीचे छुप भी गया था। मुझे कुछ नहीं देखना, मुझे कुछ टच नहीं करना, I am sorry, I am sorry, I am sorry, मैं बहुत बुरा हूँ, मुझसे गलती हो गई, मुझे माफ़ कर दें, मुझे कुछ नहीं करना। वो जैसे अब डर ही गया था और वो शान जो के उस तरह का ऐसे डरना और देखे आप इंजॉय कर रहा था। और फिर उसने एकदम से वो पिलो भी हटा ही दिया था। हाँ इसने कितनी बातें सुनाई थी और हाँ वो शियान को भी मज़ा ही आ रहा था इस पागल सी वाइफ को टीज़ करने में। और फिर वो शियान ने एकदम से उसे पकड़ लिया था दोबारा से ही और लैनजैन ने डर के पास आंखें बंद कर ली थी। हाँ बस आज तो उसका रेप होने ही वाला था, ये कोई तो उसे बचा लो, वो चीखना चाहता था। और फिर वो शियान ने उसे फिर से अब वाइडली किस करना ही शुरू हो गया था। और फिर लैनजैन ने तो अपने होंठ वैसे ही रखे थे, वो बहुत ज़्यादा ही डर गया था, पता नहीं वो शान आगे क्या ही करेगा। और वो शान ने आप कुछ किया भी था, उसने एकदम से जैसे उसके लोअर लिप को बाहर निकाल लिया था और फिर लैनजैन ने भी जैसे अपना मुंह खोल ही दिया था। और फिर वो शान ने बस इतना ही बोला था, किस करो मुझे।
I said kiss me. और फिर लैनजैन को डरते डरते उसे किस करनी पड़ी थी, जो कि न जाने कितना टाइम चली थी। और उसे अब सच में रोना आ ही रहा था और वो रो भी रहा था। हाँ, कुछ ज़्यादा ही पनिशमेंट मिल गई ना बेचारे को। और अब वो शान उससे दूर हुआ था और लैनजैन फिर से अब बस अपने घुटनों में मुंह छुपा के रोना ही शुरू हो गया। देखा तुमने, मैं बिल्कुल भी बूढ़ा नहीं हूँ, मैं कुछ करता नहीं हूँ, तुम्हें तंग नहीं करता, तुम्हारे साथ बुरा नहीं करता, क्योंकि मुझे पता है तुम्हें ये सब पसंद नहीं है और मैं भी तुम्हारे साथ कोई ज़बरदस्ती नहीं करना चाहता, लेकिन मैं तुम्हें बिल्कुल इजाज़त नहीं दूंगा तुम मेरी इंसल्ट करो।